श्री राधे हर हर महादेव। होली के बाद हिंदू कैलेंडर में दूसरा बड़ा त्यौहार ashtami पर आता है। इस ashtami को sheetala ashtami कहा जाता है। इस वर्ष यह sheetala ashtami 2 अप्रैल को पड़ेगी। वैदिक पंचांग के अनुसार इस बात को लेकर बहुत असमंजस है कि कब बासोड़ा 2024 में पड़ेगा। जी हाँ, हमारा वैदिक पंचांग बताता है कि इस बार चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की ashtami की तिथि 1 अप्रैल रात्रि सोमवार को नौ बजकर नौ मिनट से शुरू होगी और यह तिथि 2 अप्रैल दिन मंगलवार को रात्रि आठ बजकर आठ मिनट पर समाप्त होगी। तो उदया तिथि के अनुसार हम सभी बासोड़ा अर्थात sheetala mata की पूजा ashtami का व्रत 2 अप्रैल को करेंगे। जो लोग शीतला सप्तमी की पूजा करते हैं वह 1 अप्रैल को और जो ashtami की पूजा करते हैं जिसे हम बासोड़ा भी कहते हैं वह 2 अप्रैल को पूजन होगा। बासोड़े पर sheetla mata को बासी भोजन का भोग लगाया जाता है। मान्यता है कि अगर आप sheetla mata की विधिवत पूजा करते हैं तो आपको त्वचा संबंधी रोग, चेचक आदि बीमारियों से दूर रहते हैं। चलिए जानते हैं sheetla mata के पूजन विधि। शीतला सप्तमी और ashtami दोनों ही दिन sheetla mata की पूजा की जाती है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। यदि आप सूर्योदय से पहले ही बसोड़ा पूज लेते हैं तो इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। इस दिन सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर sheetla mata के मंदिर जाकर विधि विधान से पूजा करें और होलिका दहन वाले स्थान पर भी कुछ लोग बसोड़ा पूजते हैं। आप अपनी मान्यता के अनुसार किसी भी स्थान पर sheetla mata का ध्यान करें, पूजा कर सकते हैं। सबसे पहले sheetla mata की पूजा करें, उन्हें जल चढ़ाएं, गुलाल कुमकुम अर्पित करें। बासी भोजन में पूड़े, मीठे चावल, खीर, दही, दूध के साथ साथ माता को श्रृंगार भी अर्पित करें। बसौड़ा पूजते समय तीन बातों का विशेष ध्यान रखें। माता शीतला को हमेशा ठंडे खाने का ही भोग लगाया जाता है। माता शीतला की पूजा करते समय धूप, दिया या अगरबत्ती नहीं जलानी चाहिए। sheetla mata के पूजन में अग्नि को किसी भी प्रकार से शामिल नहीं किया जाता। मंदिर और होलिका दहन के स्थान पर पूजन करने के बाद जब आप अपने घर में प्रवेश करें तो अपने घर के प्रवेश द्वार पर स्वास्तिक अवश्य बनाएं। इसी के साथ sheetla mata की पूजा का जो भी आप पूजापा अपनी रसोई में रात्रि में सोने से पूर्व बनाकर रख लें और उसके पश्चात पूरी रसोई को साफ करके अपने चूल्हे पर रोली, मौली, पुष्प समर्पित कर कर पूजा करनी है। और जब तक आप प्रातःकाल माता शीतला की पूजा न करें तब तक कृपया चूल्हा न जलाएं। sheetala ashtami के दिन ब्रह्म मुहूर्त में आपको जो माता का भोग है उसे उसके sheetala ashtami के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर जब आप पूजन के लिए जाएं तो पूजन में पूजन सामग्री, भोग सामग्री के साथ साथ गोबर के कंडे की भी एक माला रखें, जिसे हम बिड़कले की माला या गुलरी की माला कहते हैं। तांबे के कलश में साफ और शीतल जल भरें और यह जल जब माता शीतला को समर्पित करें तो थोड़ा जल बचाकर घर लाएं, जो घर के सदस्यों पर और घर में, पूरे घर में इसका छिड़काव करें। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मकता फैलती है। यदि आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। जय sheetala mata. श्री राधे, हर हर महादेव।